दोस्तों, कल मैंने अपने चैनल पर एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने आयुष्मान भारत का कार्ड बनाने का कंप्लीटली प्रोसेस बताया था। तो वहां पर जो है काफ़ी सारे लोगों के कमेंट्स ये आए हैं कि सर हम जो है आयुष्मान भारत का कार्ड बनाने के लिए आयुष्मान भारत के पोर्टल पर किस तरह से लॉगिन कर सकते हैं। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को आयुष्मान भारत का जो नया पोर्टल है उस पर आप जो है किस तरह से अपना लॉगिन आईडी बनाएंगे, किस तरह से आप जो है पासवर्ड क्रिएट करेंगे, किस तरह से आप जो है आयुष्मान भारत पोर्टल का जो है operator id लेंगे, जिसके माध्यम से आप जो है आधार ई के वाई सी से ही लोगों का आयुष्मान भारत का कार्ड इजीली बना पाएंगे। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आयुष्मान भारत के नए पोर्टल का operator id के बारे में आपको completely step by step information देने वाला हूं। एक भी इंफॉर्मेशन यहां पर मिस नहीं होगी, सारी इंफॉर्मेशन आपको आज के इस वीडियो में देखने के लिए मिलेगी। तो वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखिएगा। और हाँ, अगर आप जो है इस वाले प्रोसेस से अप्लाई करते हैं तो डेफिनेटली आपका 24 आवर्स में यहाँ पर operator id होता है वो अप्रूवल कर दिया जाएगा। फिर आप जो है इसको ईजिली यहाँ पर आयुष्मान भारत का कार्ड बनाने के लिए यूज कर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को। लेकिन उससे पहले हर बार की तरह एक रिक्वेस्ट कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको जो है इस वाले पोर्टल पर आ जाना होगा। इसका लिंक आपको जो है नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों ये आयुष्मान भारत का जो है नया पोर्टल है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब ayushman card बनाना हुआ और भी आसान। यहाँ पर आप जो है operator id के लिए registration कर सकते हैं। अगर आप जो है एक बेनिफिशियरी है तो भी आप खुद से भी अपना registration कर सकते हैं। उस पर भी एक डिटेल वीडियो मैंने बना दिया है। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो आप एंड स्क्रीन में वीडियो को देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आ जाने के बाद आपको जो है अगर operator id लेना है तो आपको सबसे पहले ऑपरेटर वाले बटन पर टिक मार्क करना होगा। जैसे ही आप ऑपरेटर वाले ऑप्शन को टिक मार्क करेंगे तो यहाँ पर आपको जो एक साइन अप का ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पर टिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना आधार नंबर इंटर करना होगा। तो चलिए हम आधार नंबर इंटर कर लेते हैं। उसके बाद आपको जो है वैलिडेट वाले बटन पे क्लिक करना होगा। तो जैसे ही आप वैलिडेट वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने राइट का मार्क आ जाएगा। उसके बाद आपको ई के वाई सी मोड सेलेक्ट करना होगा, जिसमें कि आप आधार ओ टी पी सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास में फिंगरप्रिंट डिवाइस है तो आप जो है फिंगरप्रिंट का यूज भी कर सकते हैं। आधार ओ टी पी दोस्तों केवल वही लोग सिलेक्ट कर सकते हैं जिनका आधार से मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है। अगर आपका आधार से मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है तो उस केस में आप जो है फिंगरप्रिंट का यूज कर सकते हैं। तो हम जो है आधार ओ टी पी को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे ही आप यहाँ पर आधार ओ टी पी को सिलेक्ट करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर जो है इस तरह का एक कंसेंट आ जाएगा। आपको टर्म को एग्री करना है एंड अलाउ वाले बटन पे क्लिक कर देना है। अभी दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी आधार कार्ड है उससे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर इंटर करना होगा। तो चलिए ओटीपी हमारे पास आ चुका है, हम ओटीपी इंटर कर लेते हैं। उसके बाद आपको जो है सिंपली सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देना है।
तो जैसे ही आप यहाँ पर सबमिट कर देते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपकी जितनी भी सारी इन्फॉर्मेशन थी आधार कार्ड के अकॉर्डिंग ले ली गई है, जिसमें कि आपका नाम, जेंडर, एज जो है आ चुका है, एड्रेस भी यहाँ पर आ चुका है, ठीक है ना। अब अगर आपका जो करंट एड्रेस है अगर आपके आधार कार्ड के अकॉर्डिंग ही है तो, तो आप जो है इस वाले चेक बॉक्स को चेक मार्क करेंगे, जिससे कि आपका करंट एड्रेस भी सेम हो जाएगा, ठीक है ना। अगर आपका करंट एड्रेस डिफरेंट है जो कि आपके आधार कार्ड से अलग है तो उस केस में यहाँ पर आप जो है अपना एड्रेस इंटर कर सकते हैं। हमारे केस में सेम है तो हम यहाँ पर इसको करंट एड्रेस को सेम एज आधार पर क्लिक कर देंगे। तो अभी जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर आपका एड्रेस तो फिल हो चुका है। यहाँ पर आपको जो है एक ईमेल आईडी प्रोवाइड करना है, उसके बाद यहाँ पर आपको अपना एक मोबाइल नंबर डालना है एंड वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर हमने जो है ईमेल आईडी प्रोवाइड कर दिया है। उसके बाद आप जो है वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो एक लिंक भेजा जाएगा आपके ईमेल आईडी पर, ठीक है ना। उसको भी मैं आपको खोलकर दिखाऊंगा। अभी आपको यहाँ पर जो है आपका एक मोबाइल नंबर प्रोवाइड करना है। तो चलिए मोबाइल नंबर हम डाल लेते हैं। उसके बाद आपको जो है वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप वेरीफाई वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका जो मोबाइल नंबर आपने प्रोवाइड किया है उस पर भी एक ओटीपी भेजा जाएगा। ओटीपी आपको जो है यहाँ पर इंटर कर देना है। जैसे ही आप ओटीपी इंटर कर देते हैं तो यहाँ पर आपका जो मोबाइल है वो वेरीफाई कर दिया जाता है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर ग्रीन मार्क आ चुका है। अब आपको जो है एक फोटो भी यहाँ पर अपलोड करना होगा जो कि आपका आधार कार्ड में जो फोटो है उससे मैच करता होना चाहिए। तो आपको यहाँ प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं फोटो को हमने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद आप जो है ओपन वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका फोटो यहाँ पर इस तरह से अपलोड हो जाएगा। अभी दोस्तों जैसे ही आपका फोटो यहाँ पर अपलोड हो जाएगा तो आपको जो है स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ आना है। यहाँ पर आपको जो है एड रोल डिटेल का एक ऑप्शन मिलेगा जिसमें कि आपकी जो ई एन टी टी है उसको आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। आपका जो भी स्टेट है आप जो है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। आपको यहाँ पर जो है सी एस सी का ऑप्शन भी मिल जाता है। हम जैसे कि यूपी से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर हमने जो है अपना जो भी स्टेट है, जो भी आपका स्टेट है यहाँ पर उसके आगे आपको एस एच ए लिखा हुआ दिखाई देगा। तो यहाँ पर एस एच ए के बाद में जो भी आपका स्टेट है उसका नाम आपको दिखाई देगा, जैसे S H A Gujarat, S H A H P मतलब हिमाचल प्रदेश। इस तरह से आपको जो है आपके राज्य का नाम दिखाई देगा। तो आपको जो भी आपका राज्य का नाम है उसको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है ना। जैसे कि हमने यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया है S H A U P, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर आपको जो ई एन टी टी टाइप होता है उसमें आपको सिलेक्ट करना है कार्ड क्रिएशन एजेंसी, ठीक है ना। हम जो है यहाँ पर कार्ड क्रिएट करना चाहते हैं लोगों का, ठीक है ना। उसके बाद आपको ई एन टी टी नेम में जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको सी एस सी आ जाएगा, इसको आपको सिलेक्ट कर लेना है। यूजर रोल जो यहाँ पर आपको जो है एजेंसी ऑपरेटर को सिलेक्ट कर लेना है। अभी यहाँ पर आपको एप्लीकेशन में जो ऑप्शन आएगा कि आप जो है किसके माध्यम से एप्लीकेशन करना चाहते हैं, तो हम यहाँ पर बी आई एस पोर्टल जो होता है जिससे कि आयुष्मान भारत का कार्ड बनाया जाता है उसी के माध्यम से हम यहाँ पर जो है अप्लाई करेंगे। अभी जो भी आपकी ई एन टी टी है उसको आपको जो है इस तरह से फिल कर लेना है, ठीक है ना। उसके बाद आप एड वाले बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप एड वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका जो ई एन टी टी है वो कंप्लीट आ जाएगा।
उसके बाद अब आपको यहाँ पर अपना एक यूज़र नेम क्रिएट कर लेना है। यहाँ पर आपको जो है अपना एक पासवर्ड बना लेना है। उसी पासवर्ड को आपको जो है दोबारा से यहाँ पर कंफर्म कर देना है। सारी इंफॉर्मेशन को आपको जो है सही से फिल कर लेना है। उसके बाद आप जो है सबमिट वाले बटन पे क्लिक करेंगे। अभी दोस्तों सारी इन्फॉर्मेशन को आप जब फिल करके इसको यहाँ से सबमिट कर देते हैं तो आपके सामने जो है इस तरह का एक रेफरेंस नंबर आ जाता है, जिसमें कि आपका फॉर्म यहाँ से सबमिट कर दिया गया है आयुष्मान भारत का ऑपरेटर आईडी के लिए, ठीक है ना। अब इसका जो अप्रूवल है, वैसे तो इसको जो है आपकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन को चेक किया जाएगा, उसके बाद आपका यहाँ पर आईडी अप्रूव किया जाएगा। अब दोस्तों जब आपका आईडी अप्रूव हो जाता है तो जो यूजर नेम आपने यहाँ पर फिल किया था वही आपका जो है यूजर नेम रहेगा, जो पासवर्ड आपने बनाया था वो आपका पासवर्ड रहेगा, ठीक है ना। अब आपको चले जाना है आपका जो जीमेल अकाउंट है उसके ऊपर। तो जैसे ही आप अपना जीमेल अकाउंट ओपन करते हैं तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको जो है पीएमजेवाई की तरफ से एक मेल आया हुआ है, आपको जो है इसको यहाँ पर ओपन कर लेना है। जैसे ही आप इस मेल को यहाँ पर ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है पोर्टल का एक्टिवेशन लिंक मिलेगा, आपको जो है यहाँ पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का एक मैसेज शो होता है, congratulation your account has been verified, ठीक है ना, please continue with the sign up process. अब आपको यहाँ पर क्लोज वाले बटन पे क्लिक कर देना है। आपका अकाउंट जो है वो वेरीफाई हो चुका है। अब आपका जो आईडी पासवर्ड था, जैसे ही आपका अकाउंट अप्रूव कर दिया जाएगा तो आप जो है उस वाले आईडी पासवर्ड से फिर आप जो है यहाँ पर लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने के लिए वापस से आपको उसी वाले पेज पर जाना होगा। तो जब आपका अकाउंट वेरीफाई कर दिया जाएगा उसके बाद आप जो है अपने अकाउंट को लॉगिन कर सकते हैं। अकाउंट लॉगिन करने के लिए आपको जो है वापस से इसी वाले पेज पर आना होगा जहां पर कि हमने स्टार्टिंग से स्टार्ट किया था। यहाँ पर आपको जो है ऑपरेटर को सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पर आपका जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो आप यहाँ पर डालेंगे, या तो जो यूजर आईडी आपने बनाया है उस यूजर आईडी को आप डालेंगे, ठीक है ना। ऑथेंटिकेशन टाइप आप वैसे ही सिलेक्ट करेंगे जिसमें कि आप जो है बायोमेट्रिक सिलेक्ट कर सकते हैं या आप जो है आधार ओटीपी सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप जो है ऑपरेटर पोर्टल पर लॉगिन हो जाएंगे और जैसे ही आप ऑपरेटर पोर्टल पर लॉगिन हो जाएंगे तो फिर आप जो है वहां से आयुष्मान से रिलेटेड सारे काम कर पाएंगे, जिसमें कि आप लोगों का आयुष्मान भारत का कार्ड बना सकते हैं, नया फैमिली मेंबर ऐड कर सकते हैं, वो सारे काम आप जो है इजीली फिर उस पोर्टल से कर पाएंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में ये था आयुष्मान भारत का जो नया पोर्टल है उसका लॉगिन आईडी और पासवर्ड आपको किस तरह से मिलेगा, उसका ऑपरेटर आईडी आप जो है किस तरह से ले सकते हैं, उसके बारे में कंप्लीट डिटेल वीडियो। उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो से आपको जो है कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। फिर भी आपके मन में कोई सवाल हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।